हेलो दोस्तों, नमस्कार, वेरी वेरी गुड इवनिंग। एक बार आप सभी का स्वागत है फिर से adda247 पे। गाइज मैं वैभव श्रीवास्तव आप सभी का स्वागत करता हूं। सो आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे और अपने घर पर होंगे। दोस्तों फटाफट आ जाओ, सेशन को ज्वाइन करो। और सेशन को ज्वाइन करने से पहले एक बार ही दोस्त, जैसा कि हम हमेशा से बोलते आ रहे हैं, तकिया कलाम, क्या सेशन को शेयर करना ना भूलना और लाइक तो जरूर से जरूर करना है दोस्तों। फटाफट सेशन को शेयर कर दो दोस्तों। और जो नए दोस्त हैं वो हमारे यानी गाइस याद रखना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करेंगे ताकि लाइव नोटिफिकेशन उनको मिलता रहे। सो गाइस फटाफट आ जाओ, सबको गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, शुभ संध्या, हेलो हाय। सर आज नोटिफिकेशन नहीं आई। भाविका मैम जरूरी नहीं, आ, पता नहीं क्या हो रहा है कि मेरे यहाँ मेरे पास भी नहीं आ रहा है नोटिफिकेशन, कुछ इशू चल रहा है, जो भी है ये यूट्यूब के एंड से होता है। कोई नहीं, आप आ जाया करो डेली मंडे टू सैटरडे आपको छह बजे अवेलेबल रहना है बच्चे आपने, ठीक है, सिक्स पी एम पर, कोई इशू नहीं, आप सभी आ जाओ, फटाफट आ जाओ, जल्दी जल्दी आ जाओ। राधे राधे अं-, अंजना, हर हर महादेव बच्चे। सो गाइस स्टार्ट करते हैं सेशन। तो आज हम लोग डिस्कस करने वाले RBI. गाइस आज का जो सेशन है वो है RBI. और दोस्तों RBI एक ऐसा टॉपिक जो बैंक के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट, इनफैक्ट बैंक ही नहीं, आप चाहे एसएससी का एग्जाम देने जाओ, एसएससी के एग्जाम से, एसएससी के एग्जाम में भी यहां से क्वेश्चन पॉइंट आउट होते हैं। एसएससी हुआ या कोई सा भी एग्जाम हुआ, उसमें Reserve Bank of India बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। सो, दोस्तों आज हम लोग कुछ चीजें यहां से जानेंगे RBI के बारे में, और इनफैक्ट कुछ लोगों को पता भी होगा RBI के बारे में। सागर भाई राधे राधे, हर हर महादेव, एंड uh, सबको गुड इवनिंग, गुड इवनिंग दोस्तों, आ जाओ फटाफट आ जाओ। I hope कि सब लोग आ रहे होंगे, जल्दी जल्दी आ जाएंगे। और, और स्टार्ट करते हैं हर हर महादेव का नाम लेके। सो दोस्त आ जाओ फटाफट आ जाओ। सो गाइस सबसे पहला पॉइंट हमारा Reserve Bank of India का लोगो। गाइस अगर हम आपसे पूछे क्या कि RBI का लोगो, अगर क्वेश्चन आता है ये आपसे कभी क्या कि RBI के बारे में बताओ, तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे दोस्तों यहां के लोगो से, RBI के लोगो से स्टार्ट करेंगे। और RBI के लोगो क्या है, अगर हम आपसे पूछे क्या होता है लोगो में, तो दोस्तों कुछ लोग बोलते हैं सर लायन एंड ट्री, और किस चीज का ट्री ये भी नहीं आइडिया। सो दोस्तों याद रखना, आपको जब भी कोई पूछा जाए what is the logo of RBI, दोस्तों याद रखना what is the logo of RBI, तो गाइस आपको याद रखना है क्या, पाम ट्री, क्या होगा पाम ट्री और बंगाल टाइगर। गाइस याद रखना रॉयल बंगाल टाइगर, ऐसे याद रखना रॉयल बंगाल टाइगर। गाइस कभी लायन मत टिक कर देना, कुछ लोग लायन का भी ऑप्शन होता है, तो दोस्तों आपको हमने पहले ही बता रखा है, पहले दिन सेशन में हम लोग ने एमसीक्यूज में ये पॉइंट डिस्कस किया था कि इसको लायन वर्ड यानी लायन नहीं कहेंगे, ये रॉयल बंगाल टाइगर है गाइस, और पाम ट्री, यानी ऐसे याद रखना Royal Bengal tiger before palm tree. So दोस्तों आपको याद रखना exactly. Very good Rajeshwari, adoring queen, exactly. Hi Usha, good evening. Om भाई, एग्जैक्टली पाम ट्री। सो दोस्तों आपको याद रखना, रिची एग्जैक्टली मेरे दोस्त, विवेक बहुत एग्जैक्टली। सो दोस्तों आपको याद रखना ये चीज, क्या फिर से सुन लो, बार बार बोल रहे हैं, royal Bengal tiger before palm tree is the logo of किसका? RBI का, Reserve Bank of India का। गाइस अब आते हैं हिस्ट्री के ऊपर। दोस्तों अगर हिस्ट्री की बात करें, हमने आपको बोला था पांच से छह हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है जो आपको हमेशा याद रखना है। हमने हमेशा से पांच बोला है, आज यहां पे हम एक और वर्ड लाइन, एक और चीज ऐड कर रहे हैं और वो है इनिशियल कैपिटल। दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि बेसिक तरीके से आप डिस्कस करो और जिनको पता है वो कमेंट में जवाब देगा फटाफट, ताकि उनके थ्रू लोग, लोग यानी कि जो हमारे दोस्त हैं, जो हमारे सेशन को देख रहे हैं, उनको भी क्लियर हो जाए। ठीक है, सो गाइस पहला पॉइंट बात करें कमीशन की, तो किस कमीशन के रिकमेंडेशन पे आया था दोस्तों, कौन? RBI. सो गाइस आपको याद करें 1926 की बात करें, 1926 की बात करें, 1926 यानी क्या 1926 में आया था कौन? सो गाइस याद करना Hilton and Young commission, Hilton and Young commission. Guys आपको याद रखना है हिल्टन एंड यंग कमीशन, जिसको और किस नाम से जाना जाता था? रॉयल कमीशन, जिसको किस नाम से जाना जाता था? रॉयल कमीशन। दोस्तों याद रखना रॉयल कमीशन के नाम से जाना जाता था हिल्टन एंड यंग कमीशन। तो गाइस आपको याद रखना है ट्वेंटी, 1926, कहीं कहीं लिखा रहता है 1920 में आया था और इसने RBI वर्ड यूज किया कब? 1926। कुछ कुछ बुक में, मैगजीन्स में आपको दिखेंगे कि 1920 मेंशन करेगा, लेकिन RBI कब, RBI को कब बताया है तो 1926। तो लेकिन दोस्तों याद करना, आपको याद करना, हमेशा याद रखना है कि हिल्टन एंड यंग कमीशन कब आया था। ठीक है, सो गाइस याद करना आया था आपका 1926 में। ठीक है, फिर बात करें एक्ट की। गाइस एक्ट आया था तो RBI किस एक्ट के तहत आया था? तो गाइस याद करना RBI आया था, ऐसे याद रखना 1934 RBI एक्ट। दोस्तों कभी कभी क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है, उस समय तो इंडियन पार्लियामेंट तो थी नहीं, तो ये आया एक्ट आया कहां? सो गाइस आपको याद करना ये ब्रिटिश पार्लियामेंट के थ्रू आया था ये एक्ट, याद करना क्या? तो RBI एक्ट 1934। गाइस याद करना RBI एक्ट पास किया गया 1934 में। एस्टेब्लिशमेंट की बात करें, सुनते चलना to the point guys. Establishment कब हुआ था? फर्स्ट ऑफ अप्रैल, याद करना 1935, 1 अप्रैल 1935 में इसकी स्थापना कराई गई थी RBI की। ठीक है, और गाइस इनिशियल कैपिटल क्या था, हम लोगों ने कल भी डिस्कस किया, लास्ट क्लास में भी डिस्कस किया था। अगर आपसे कोई पूछे कि जब RBI 1935 में आया था तो इसकी इनिशियल कैपिटल कितनी थी, दोस्तों इसकी इनिशियल यानी शुरुआती दौर में इसका कितना रुपए लेके इसने व्यापार करना, I mean to से इसने एस्टैब्लिश हुआ था RBI 1935 में। सो गाइस याद करना इट्स 5 करोड़ रुपए। और गाइस आपको बता दें that time RBI privately owned हुआ करता था, that time RBI privately owned हुआ करता था, यानी इसके शेयर होल्डर्स से दोस्तों आपको याद करना जिस समय RBI स्टैब्लिश हुआ था।
उस समय RBI गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की बॉडी के तौर पर नहीं जाना जाता था गाइस, ये प्राइवेटली ऑन्ड हुआ करता था। कब? 35 तक, यानी जिस समय ये स्टैब्लिश हुआ था। और गाइस इसका हेडक्वार्टर बात करें 1937 में, 1937 में इसका हेडक्वार्टर कलकत्ता, पहले ये कलकत्ता था, बाद में क्या हो गया? कोलकाता। याद करना, बाद में क्या हो गया? कोलकाता। इसका हेडक्वार्टर परमानेंटली मूव कर दिया गया कहां पर? तो गाइस आपको याद करना है इट्स मुंबई। कब? तो 1937 में दोस्तों, 1937 में इसका हेडक्वार्टर परमानेंटली मूव हुआ कहां को? तो मुंबई। ठीक है। एंड गाइस नेशनलाइजेशन की बात करें, राष्ट्रीयकरण की बात करें तो फर्स्ट ऑफ जनवरी 1949 में इसका क्या करा दिया गया? Nationalisation of RBI. Guys RBI की, RBI का राष्ट्रीयकरण कराया गया। अब बात आई यहां पे, what is the reason behind nationalisation of RBI. Guys अगर आपसे कोई क्वेश्चन ये करता है कि रीजन क्या था भैया कि इसको राष्ट्रीयकरण करने की जरूरत पड़ी, अगर राष्ट्रीयकरण नहीं करता तब भी तो ये काम कर रहा था, तब भी तो इसको इसीलिए लाया गया था कि सारे बैंकों के बाबूजी के तौर पर काम कर सके, सारे बैंकों को रेगुलेट कर सके। तो गाइस आपको बता दें इसके पीछे रीजन ये था दोस्तों, that time यानी उस समय बात करें 1947 की बात करें, ये 49 की बात है, 1949 की बात करें, हम 47 की बात करें, यहां पे 1947 की बात करें दोस्तों, उस समय हमारे देश में, हमारे देश के लगभग 90% जो पॉपुलेशन थी वो ग्रामीण क्षेत्रों में रहती थी। कहां पे? ग्रामीण क्षेत्रों में रहती थी। और गाइस ग्रामीण क्षेत्रों में रहने के पीछे क्या था और वहां पे क्या था, हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बोला, सभी बैंकों को बुलाया, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सभी बैंकों को बुलाया और बोला भैया हमारे ग्रामीण क्षेत्रों का भी विकास करना आपने, ठीक है, यानी ग्रामीण क्षेत्रों को भी डेवलप करना है, वहां पे भी banking फैसिलिटी प्रोवाइड करनी है, क्योंकि वहां पर क्या है तो साहूकार महाजन, ठीक है, वो लोग क्या कर रहे हैं, तबाह किए जा रहे हैं हमारे गांव के लोगों को, और गांव के लोगों को बैंकों के ऊपर विश्वास भी दिलाना है। सारे बैंकों ने मीटिंग लिया, खाना खाया, मस्ती की और चले गए। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की बातों को अवॉइड कर दिया, कन्नी मार दिया। और दोस्तों बाद में जब पूछा गया ऐसा क्यों नहीं, आप लोग क्यों नहीं कर रहे हो, अपने ब्रांचेस गांव में क्यों नहीं खोल रहे हो, जब बैंकों से पूछा गया तो बैंकों ने यह जवाब दिया कि भैया देखो सीधा सौक सीधी एक बात, हमको रेगुलेट करता है कौन? RBI. तो भैया हम किसकी बात मानेंगे? RBI. आप कौन होते हो? यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को बोला आप कौन होते हो? गाइस that time उस समय भारत सरकार ने जब बोला कि उस समय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की बातों को इतना सीरियसली नहीं लिया जाता था, इसलिए दोस्तों कह सकते हो आप 1949 में RBI को पूरी तरीके से अपने कंट्रोल में लाने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसको क्या कर दिया, नेशनलाइज कर दिया दोस्तों। ये कह सकते हैं हम फुल्ली ऑन, यानी ऐसे कह सकते हो कहीं भी RBI को यह नहीं लिखा रहेगा fully owned by government of India. क्यों? क्योंकि गाइस उस उस ऐसे याद रखना, उस बॉडी को हम फुल्ली ऑन्ड नहीं बोलते जिस बॉडी का खुद का एक्ट होता है। मेरी बात समझ में आ रही है? जैसे आपने गौर किया होगा जैसे जैसे RBI, SBI, सॉरी SBI को कभी SBI के बोर्ड के ऊपर आपने फुल्ली ऑन नहीं देखा होगा। क्यों? क्योंकि SBI अलग से एक्ट लेके आया था, SBI एक्ट 1955। गाइस वैसे RBI है, RBI एक ऑटोनॉमस बॉडी है। क्यों? क्योंकि ये खुद के एक्ट से स्टैब्लिश कराया गया था, RBI एक्ट 1934। मेरी बात समझ में आ रही है हम क्या बोलना चाह रहे हैं दोस्तों? फटाफट जवाब दो, यस और नो, फटाफट जवाब दो, क्या हम बोलना चाह रहे हैं वो क्लियर है? सो गाइस आपको ये छह चीजें आपके जबान पर होनी चाहिए, एक्चुअल फाइव। क्या हम आपको फिर से बता रहे हैं, कमीशन आया था Hilton and Young commission, known as royal commission, पहला चीज 1926 में। एक्ट 1934 में RBI एक्ट पास हुआ था। स्टैब्लिशमेंट की बात करें तो गाइस फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1935 में RBI स्टैब्लिश हुआ था। इसके इनिशियल कैपिटल की बात करें तो गाइस इनिशियल कैपिटल याद करना 5 करोड़ था that time जिस समय ये स्टैब्लिश किया गया था, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर की बात करें, इसका हेडक्वार्टर 1937 में कोलकाता से कहां किया गया, परमानेंटली मुंबई किया गया। और गाइस नेशनलाइजेशन की बात करें तो 1 जनवरी 1949 में, फर्स्ट ऑफ जनवरी 1949 में इसकी क्या कराएगी, स्थापना कराएगी। अब दोस्तों बात आती है क्या इसके आगे एक, अब आगे बढ़ते हैं तो हम आगे की बात करें तो गाइस इसके कुछ पॉइंट हैं आपको ध्यान रखना है। जैसा कि आपको पता होगा इसका हेडक्वार्टर कहां पे है, मुंबई। ये नॉर्मल पॉइंट है, आपको पता होना चाहिए जैसा कि सबको पता है। Guys it has 4 local board या जोनल ऑफिस। गाइस आपको बता दें 4 जोन है, तो चारों जोन को यानी लोकल बोर्ड भी कहा जाता है और जोनल ऑफिस भी कहा जाता है। कौन कौन से हैं तो आपको याद रखना है, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई एंड कोलकाता। सो गाइस आपको याद करना इसके 4 लोकल बोर्ड हैं। अब फिर बात करें RBI है यानी it has 31 regional board offices guys, जिसमें ऐसे बोला जाता है 27 प्लस 4, चार सब रीजनल ऑफिस बोलते हैं, बट आपको सीधा ऐसे याद नहीं रखना, सब रीजनल रीजनल ऐसे याद रखना, देयर आर 31 रीजनल ऑफिसेज, यानी रीजनल बोर्ड है या रीजनल ऑफिस है यहां पे किसके, तो RBI की। अब दोस्तों क्वेश्चन यहां से यह बनता है आपके लिए, अब इससे रिलेटेड एमसीक्यू भी है, आपको बता दें इससे रिलेटेड एमसीक्यू भी है, आपसे बत, अभी याद ध्यान रखना है, ठीक है। अब हम बात करें 31 रीजनल ऑफिसेज हैं। दोस्तों अगर हम आपसे क्वेश्चन ये करते हैं यहां पे कि इंडिया में दो स्टेट का नाम बताओ, किन्हीं दो स्टेट का नाम बताओ जहां पर RBI के दो दो रीजनल ऑफिसेस हैं। मेरी बात समझ में आ रही है? जहां पर RBI के दो दो रीजनल ऑफिसेस हैं इंडिया में, दो स्टेट का नाम बताओ। गाइस फटाफट जवाब दो आप, किन्हीं दो स्टेट यानी पूरे 29 स्टेट में से या जो भी स्टेट है, यानी ठीक है 28 स्टेट, सॉरी 29 नहीं 28 स्टेट में से यह बताओ कि जो भी है किन्हीं आ, कितनी स्टेट में दो रीजनल ऑफिस हैं RBI के।
या प्रभजोत सलारिया भाई 31, 27 प्लस 4 बोलते हैं 27 regional and 4 is sub regional, तो there are 31। सो सब रीजनल वाला मत, इसको मत ऐसे बोलना, केवल बोलना 31 रीजनल ऑफिस, दैट्स इट, आपको कंफ्यूज करने की जरूरत नहीं है। हाँ आनंद भाई, आनंद चौहान बोलो सर मेरे कानपुर में भी है। अच्छा महाराष्ट्र और, और, और न्यू दिल्ली, उषा जवाब आ रहा है न्यू दिल्ली। दोस्तों आपको बता दें, आपसे क्वेश्चन अगर पूछा जाता है किस स्टेट में दो रीजनल ऑफिसेज हैं, सो गाइस याद करना एक है यूपी और एक है महाराष्ट्र। एग्जैक्टली महाराष्ट्र और Uttar Pradesh. Life is mathematics, exactly sir, एक यूपी एंड महाराष्ट्र। आपको बता दें गाइस क्या यूपी में कहां कहां, तो गाइस एक याद रखना, एक है लखनऊ जो यूपी की कैपिटल है, और दूसरा दोस्तों कहां पे है, तो दूसरा आपको याद रखना है कानपुर में है। कहां पे? कानपुर में। और महाराष्ट्र की बात करें तो एक है मुंबई में और एक, एक कहां पर है, एक है मुंबई और एक है नागपुर में। गाइस आपको याद करना है एक मुंबई, एक नागपुर और यूपी में एक कानपुर और लखनऊ। दो स्टेट ऐसे हैं जहां पर RBI के दो दो रीजनल ऑफिसेज हैं। गाइस आपको ध्यान रखना है इस चीज को, अगर कोई बोले तो आपको ये काउंटर कर सकते हो ये पॉइंट, क्योंकि बहुत कम लोग, बहुत कम लोग अपडेट करते हैं। छोड़ो, होगा कहीं होगा, मतलब नहीं, बट गाइस याद रखना चाहिए यूपी और महाराष्ट्र। अच्छा अगर हम बात करें किस स्टेट, किस स्टेट या यूनियन टेरिटरी में RBI का एक भी ऑफिस नहीं है, पहले सिक्किम था, अब सिक्किम में भी हो गया, पहले जम्मू था, जम्मू में भी हो गया, लेकिन किस यूनियन टेरिटरी या स्टेट, हमने दोनों का जवाब दिया। अगर हम एक पूछेंगे तो आप जवाब दे दोगे। अगर हम चलो मान लिया, हम आपसे पूछते हैं यूटी, किस यूनियन टेरिटरी में RBI का एक भी ऑफिस नहीं है, सो गाइस फटाफट जवाब दो, कौन सा यूटी है वो जहां पर RBI का कोई ऑफिस नहीं है दोस्तों। फटाफट जवाब दे दो जल्दी जल्दी। और दोस्तों प्लीज सेशन को शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करना ताकि लाइव नोटिफिकेशन सारे क्लास का मिल सके। और गाइस सेशन को शेयर और लाइक जरूर करना, लाइक का बटन ठोक दो, एक बारी, तीन बारी, पांच बारी, ऐसे ऑड में लेना है, इवन में नहीं। फटाफट जवाब दो, किस यूटी में एक भी ऑफिस नहीं है RBI का? तो गाइस याद रखना लद्दाख, लद्दाख में नहीं है गाइस, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो इसके कितने 31 रीजनल ऑफिसेस, दो स्टेट में इसके दो दो रीजनल ऑफिसेस है गाइस, याद रखना, सभी जगह है, लद्दाख में नहीं है, ठीक है। फिर गाइस बात करते हैं RBI is managed by 21 board of members या बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। गाइस याद रखना board of members and board of directors, जो भी कह लो। तो दोस्तों 21 बोर्ड ऑफ मेंबर द्वारा कैसे मैनेज किया जाता है, तो यहां पर हम देखते हैं। और अगर इनको हम डिवाइड करें, बाइफर्केट करें, अलग-अलग करें, तो दोस्तों ये 21 को यानी बोर्ड आप ऐसे लिख सकते हो यहां पे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स या मेंबर्स।
ठीक है, आपको याद रखना है। सो गाइस 21 है और 21 को दो पार्ट में डिवाइड किया गया, ऑफिशियल एंड नॉन ऑफिशियल। ठीक है, और गाइस याद रखना ऑफिशियल और नॉन ऑफिशियल की बात करें तो ऑफिशियल क्या बात करें तो दोस्तों इसमें 5 होते हैं और इसमें 16, यानी 16 नॉन ऑफिशियल में होंगे और ऑफिशियल में कितने होंगे, 5, 5 लोग होंगे दोस्तों। आपको सुनते चलना है, यहां से बहुत सारी चीजें क्लियर करेंगे और देन उसके बाद एमसीक्यू भी डिस्कस करेंगे, आप देखना खुद ब खुद जवाब दोगे सारा, बस सुनते चलना सारे राम कथा। ठीक है, ऑफिशियल की बात करें, एक होता है कौन, तो गवर्नर। गाइस एक होता है कौन, गवर्नर, और चार होते हैं कौन, तो डेप्यूटी गवर्नर। गाइस याद रखना, एक गवर्नर, चार डेप्यूटी गवर्नर। और इसकी बात करें तो इसमें आते हैं दो लोग आते हैं फाइनेंस मिनिस्ट्री से। कहां से आते हैं, दो, जवाब देते चलो जिनको जिनको पता है, आपको क्लियर हो जाएगा। दो लोग फाइनेंस मिनिस्ट्री से, चार लोग आते हैं लोकल बोर्ड से। कहां से, चार लोग लोकल बोर्ड से और 10 लोग guys nominated by, nominated by government of India. तो दोस्तों आपको याद रखना है ये 10 लोग। अब फाइनेंस मिनिस्ट्री से दो लोग आते हैं, इनका ये दो लोग कौन कौन होते हैं? सो गाइस आपको याद रखना है ये दो लोग होते हैं, एक होते हैं economic affairs secretary, economic affairs secretary, और एक होते हैं finance affair secretary. So guys आपको ये दो याद रखना है, दो लोग गवर्नमेंट यानी कि ये होते हैं फाइनेंस मिनिस्ट्री से जो लोग, इकोनॉमिक अफेयर सेक्रेटरी है, finance affair secretary. Local board की बात करें, ये जो चार लोकल बोर्ड थे दिल्ली, मुंबई, चेन्नई एंड कोलकाता, ये चारों लोकल बोर्ड के जो डायरेक्टर लेवल के लोग होते हैं उनको यहां पे बैठा दिया जाता है मुंबई में। तो दोस्तों इनका नाम इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता, कहीं पूछा नहीं गया है। और nominated by government of India, तो ये अलग-अलग डिपार्टमेंट अलग-अलग जगह से यानी अलग-अलग सेक्टर से बिलोंग करते हैं। तो गाइस इनको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया नॉमिनेट करते हैं, इनका भी नाम कहीं पूछा नहीं गया है। ठीक है, सो गाइस आपको याद रखना है। अब बात आई गवर्नर और डेप्यूटी गवर्नर की। दोस्तों अब बात आई गवर्नर और डेप्यूटी गवर्नर की बात आई, यहां पे बात करते हैं चार डेप्यूटी गवर्नर और गवर्नर। दोस्तों गवर्नर कौन है, तो आपको याद होगा, सबको नाम पता होगा, शक्तिकांत दास। कौन है गवर्नर? शक्तिकांत दास, जो RBI के कितने नंबर के गवर्नर हैं? ट्वेंटी फिफ्थ नंबर के। दोस्तों आपको बता दें कि आपसे क्वेश्चन ऐसे नहीं पूछेगा, आपसे क्वेश्चन थोड़ा घुमा के पूछेगा। क्वेश्चन ऐसे पूछा जाएगा कि भैया RBI के जो शक्तिकांत दास हैं, RBI के जो गवर्नर शक्तिकांत दास हैं, वो RBI के कितने नंबर के गवर्नर हैं? तो गाइज आपको याद है इट्स ट्वेंटी फिफ्थ नंबर के गवर्नर है, याद रखना। और गाइज आपको चार डेप्यूटी गवर्नर कौन है, तो जो नए डेप्यूटी गवर्नर आए हैं उनके बारे में ज्यादा क्वेश्चन पॉइंट आउट करता है। कौन कौन से? सो दोस्तों आपको याद रखना है एक, दो, तीन और चार। अगर इन चारों की बात करें तो एक है एम के जैन, जो जो याद आ रहा है लिखते चलो, आपको ध्यान से सुनते चलना है। ठीक है, जवाब दो डेप्यूटी गवर्नर का, डेप्यूटी गवर्नर का जवाब देते चलना जिनको जिनको पता है। एम के जैन, एम डी पात्रा, ऐसे याद रखना तीन लोगों के नाम एम से स्टार्ट है, एम के जैन, एम डी पात्रा, एम राजेश्वर राव, एम राजेश्वर राव एंड गाइस एक याद रखना टी रविशंकर, टी रविशंकर है दोस्तों, आपको याद रखना है। ये किसकी जगह पर आए हैं? तो ये आए हैं बीपी कानूनगो की जगह पर। किसकी जगह पर? तो बीपी कानूनगो की जगह पर आए हैं। कौन? टी रविशंकर। सो गाइस आपको ये याद रखना ये पूरा चार चीज, और ये RBI के गवर्नर एक है और कौन है? वो शक्तिकांत दास साहब है। I hope कि ये क्लियर होगा दोस्तों। गाइस फटाफट जवाब दो यस और नो, और प्लीज सेशन को शेयर करो एक बारी, एक बारी सेशन को शेयर कर दो गाइस, फटाफट सेशन को शेयर कर दो और लाइक करना बिल्कुल मत भूलना, ठीक है। सो गाइस ये आपके ऑफिशियल सेक्शन में पांच लोग और नॉन ऑफिशियल में सोलह लोग आते हैं, ठीक है। अब बात आती है क्या गाइस, जैसा कि हमने आपसे बताया, यहां पे हम लोग ने डिस्कस किया कि RBI इंडिया के अलावा दोस्तों, RBI इंडिया के अलावा और, और कितने कंट्रियों के सेंट्रल बैंक के तौर पर काम किया है। तो गाइस दो कंट्रियां हैं, एक है बर्मा, एक है बर्मा यानी क्या, म्यांमार, बताना भूल गए थे, एक है बर्मा यानी कि म्यांमार, और गाइस याद रखना, और दूसरा, दूसरा है पाकिस्तान, पाकिस्तान, पाकिस्तान के सेंट्रल बैंक के तौर पर भी RBI ने काम कर रखा है गाइस, और दोनों के सेंट्रल बैंक के तौर पर दो-दो साल का काम किया है। कितने साल? दो-दो साल तक। अच्छा दोस्तों एक चीज और याद रखना आपने यहां से RBI से, RBI से एक बात और ध्यान रखनी है आपने कि अगर कोई क्वेश्चन ये करता है कि what is the financial year of RBI, तो ये मत ठोक देना कि भैया, आ, अप्रैल से मार्च या मार्च जो आप जो नॉर्मल चलता है बैंकों का, जी नहीं, ये फाइनेंशियल ईयर नहीं है RBI का। RBI का खुद का अलग फाइनेंशियल ईयर होता है दोस्तों, और वो है आपका जुलाई टू जून। गाइस याद रखना जुलाई टू जून इसका फाइनेंशियल ईयर है गाइस, किसका? तो RBI का। दोस्तों मेरी बात फिर से सुनना, RBI गाइस इसका हेडक्वार्टर मुंबई, इसके चार लोकल बोर्ड हैं, जोनल ऑफिस हैं, इसके इकतीस रीजनल ऑफिस हैं, दो स्टेट में दो दो ऑफिस हैं इसके, ठीक है। सो गाइस और आपको बता दें, और इसे मैनेज किया जाता है इक्कीस बोर्ड ऑफ डायरेक्टर या मेंबर द्वारा दोस्तों, आपको याद रखना है। और इक्कीस लोग में जिसमें से पांच लोग ऑफिशियल में और सोलह लोग नॉन ऑफिशियल में। RBI गाइस इंडिया के अलावा दो कंट्री के दो दो साल तक सेंट्रल बैंक के तौर पे काम किया, और इसका फाइनेंशियल ईयर जो है जुलाई टू जून है गाइस, ये भी ध्यान रखना है आपने, ठीक है। ये सबसे बड़ी बात, और ये बैंक, बैंक के एग्जाम में ज्यादा काउंटर होते हैं ऐसे क्वेश्चंस, ना कि बिल्कुल इसके हिस्ट्री से। गाइस हिस्ट्री की बात करें तो बैंक के एग्जाम में RBI की हिस्ट्री से बहुत ज्यादा क्वेश्चन नहीं पूछा गया। अगर हम बात करें एसएससी या डिफेंस या फिर रेलवे में, इन सब में हिस्ट्री से ज्यादा आता है, बट बैंक के एग्जाम में इससे को करंट से कोरिलेट करके पूछा जाता है। जैसे RBI के गवर्नर थे जो नए आए हैं, इनको करंट से कोरिलेट करके काउंटर कर सकता है एग्जाम में, ठीक है। सो आई होप गाइस आपको इतना क्लियर होगा। यस और नो फटाफट जवाब दे दो। एग्जैक्टली मेरे दोस्त शुभम भाई वेरी गुड, और आ, Very good Vivek, super, July to June या ठीक है। नेक्स्ट, अब गाइस, अब आपके हमने आपके हमने आपसे हमेशा से एक चीज डिस्कस किया है और ये इंटरव्यू में ज्यादा क्वेश्चन आता है क्योंकि दोस्तों ये कहीं ऐसा नहीं है कहीं रिटन एग्जाम में पूछा हुआ है, बशर्ते इंटरव्यूअर पैनल ये ज्यादा क्वेश्चन करती है कि आप कितना अवेयर हो RBI को लेके। तो गाइस क्वेश्चन ये आता है कि RBI, ठीक है, RBI के लोकल बोर्ड पर गाइस, RBI के लोकल बोर्ड है उसमें दो दो स्टैचू लगी होती है, उनके हाथ में जैवलिन यानी भाला होता है, और दो स्टैचू का नाम क्या है आपको दिख रहा होगा, आपके पिक्चर में दिख रहा होगा आपके स्क्रीन पर, यह है RBI का लोकल बोर्ड और इसमें दो स्टैचू लगे हैं, आपको दिख रहा होगा, एक मेरे मुंडी के पीछे और एक राइट साइड में, ठीक है। सो गाइस आपको पूरा का पूरा क्लियर दिख रहा होगा कि ये दोनों कौन है, आपको ये बताना है, ठीक है। फटाफट जवाब दो। हमने आपको बताया था क्या कुबेर के खजाने के रक्षक थे दो लोग, और वो दो लोग कौन थे वो आपको जवाब देना है। और गाइस आपको ये बता दें ये किसके रिकमेंडेशन पे स्टैचू लगाई गई थी, तो गाइस आपको याद रखना जेआरडी टाटा, जेआरडी टाटा का रिकमेंडेशन पे दोनों स्टैचू लगाई गई थी। और रिची का जवाब आ रहा है, प्रतीक्षा, विवेक, वेल डन, सोनी, बहुत अच्छे, super super super, very good guys, it's correct answer is Yaksh and Yakshini, super. या ये यक्ष है और ये एक यक्षिणी। सो गाइस आपको याद रखना है ये कॉमन चीज है, ये पता होना चाहिए। बहुत ज्यादा एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आया है, बशर्ते आप RBI डिस्कस कर रहे हैं तो RBI से सारी रिलेटेड न्यूज आपको पता होनी चाहिए। एनीवे, अब नेक्स्ट पॉइंट को मूव करते हैं। अब आते हैं छोटी छोटी मगर मोटी बातों पे। अब आते हैं, आप लोगों को लगेगा सर हिस्ट्री तो पढ़ रहे थे लेकिन पहले गवर्नर का नाम हम लोगों ने डिस्कस नहीं किया। सो गाइस ये आपके कमेंट, आपके चार ऑफ क्वेश्चन है, फटाफट इनका जवाब दो और कमेंट में लिख के जवाब देना, ऑप्शन कुछ नहीं है यहां पे। First British governor of RBI, first governor of RBI, हमने इसको डिस्कस कर रखा है दोस्तों, फटाफट आप जो जवाब दो, ठीक है, फटाफट जवाब दो कि इसके RBI के पहले ब्रिटिश गवर्नर ऑफ RBI और फर्स्ट गवर्नर ऑफ RBI, दोस्तों जवाब दीजिए। और first Indian governor of RBI, इनके बारे में भी बताना आपने। और यहां पे okay very good, first British governor of RBI and guys first governor of RBI. और दोस्तों आपको याद रखना है it's correct answer first British governor of RBI, तो आपको याद रखना है सर ऑसबॉर्न, ऑसबॉर्न स्मिथ। दोस्तों हमने हम, हम, हम लोग हम लोग डिस्कस कर रखा था। और फर्स्ट गवर्नर ऑफ RBI में भी आएंगे कौन, सर ऑसबॉर्न स्मिथ। और गाइस आपको बता दें ये क्वेश्चन ज्यादा पूछा इसलिए जाता है क्योंकि कंफ्यूज, कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं, दोनों का आंसर एक ही होगा गाइस, दोनों का आंसर। और first Indian governor of RBI की बात करें दोस्तों, first Indian governor of RBI की बात करें तो first Indian governor of RBI कौन थे, सीडी देशमुख।
और आपको याद रखना है who was the governor of RBI at the time of independence of India, उस समय भी कौन थे? तो दोस्तों आपको याद रखना है सीडी देशमुख साहब, सीडी देशमुख। तो दोस्तों आई होप कि आपको ये क्लियर होगा, ये सारी चीजें आपको क्लियर होनी चाहिए दोस्तों, ये चार चीजें और दोनों क्वेश्चन आंसर सेम है। अच्छा, क्वेश्चन अगर ये पूछा जाए, क्वेश्चन अगर आपसे ये पूछा जाए वो पहला गवर्नर कौन था भैया, फर्स्ट गवर्नर कौन थे जिन्होंने साइन किया था, सिग्नेचर किया था करेंसी के ऊपर? तो दोस्तों आपको बता दें, आपको बता दें उन गवर्नर का नाम क्या था, तो उन गवर्नर का नाम था sir James Brad Taylor. Guys sir James Brad Taylor, आपको ये याद रखना है। सो गाइज आई होप कि आपको ये क्लियर होगा इतनी बातें, ठीक है। सो याद रखना, ये चारों चीजें ध्यान रखनी है आपने। आप लोगों के कमेंट नहीं आ रहे हैं, यहाँ पे कुछ गड़बड़ हो रहा है लग रहा है मेरे को, ठीक है। एनीवे जो भी है फिलहाल आप देखते रहो, आप कमेंट देते रहो, मोबाइल में हम देख रहे हैं, ठीक है। सो गाइस याद रखना ये चीजें, ये आपको पता होनी चाहिए, बेसिक है ये। आपको बता दें ये पहले एक्चुअल अगर नंबरिंग की बात करें, सर ऑसबॉर्न स्मिथ पहले गवर्नर थे, दूसरे गवर्नर थे सर जेम्स ब्रैड टेलर और तीसरे गवर्नर थे सीडी देशमुख। दोस्तों आपको याद रखना है। अब आते हैं दोस्तों एक चीज और आपको बता दें, सिलेक्शन का इजी एंड सेफ ऑप्शन क्या? सो गाइस घर से तैयारी, एग्जैक्टली आप घर पे बैठ के तैयारी कर सकते हो। और इस समय अड्डा 72% फ्लैट ऑफ कर रहा है गाइस। अगर आप कौन सा कोड फॉलो करते हो, वाई तीन सौ साठ, ये प्रमोशनल, अ, पीपीटी था। एनीवे अब आते हैं गाइस सब्सिडरीज ऑफ RBI पर। अब आते हैं subsidiaries of RBI. Guys please session को शेयर करो और ज्यादा से ज्यादा लाइक करो गाइस, ताकि आपके लाइक पर ही टिके हुए हम सब। फटाफट जल्दी जल्दी दोस्तों, ठीक है। अब सब्सिडरीज ऑफ RBI दोस्तों, यहां से क्वेश्चन आपके SBI Clerk में कई बार देखने को मिला है। आपको लग रहा होगा सर ये फालतू की चीजें पढ़ा रहे थे अभी तक, अभी मेन मुद्दे का चीज अभी बताओ, क्योंकि जहां से SBI में क्वेश्चन आए वो क्वेश्चन हमें पढ़ना है। तो दोस्तों आपको बता दें कहीं भी ये नहीं लिखा होता कि ये यहां पूछा जाएगा ये यहां पूछा जाएगा। मेरे साथियों आपको बता दें कि कोई सा भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में काउंटर किया जा सकता है, जो हम लोग जरूरी नहीं समझते वो भी हमसे पूछा जाता है। सो गाइस यहां पर आपको ध्यान रखना है RBI के चार सब्सिडरीज हैं, बशर्ते बेसिक हम लोग पढ़ते हैं दो ही। क्या पढ़ते हैं? दो ही सब्सिडरी के बारे में ज्यादा डिस्कस करते हैं। कौन कौन से? एक है डीआईसीजीसी, एक है बीआरबीएनएमपीएल और एक है रैबिट और एक है इफ्टास। गाइस याद रखना ये चार नाम है, आपको याद रखना होगा। आई एक ही होगा एक्चुअली, ऐसे देख लो इफ्टास। सो गाइस डीआईसीजीसी, बीआरबीएनएमपीएल। अभी आ रही है आवाज मेरी?
अभी क्लियर है आवाज? आवाज सुनाई दे रही है आप सभी को? यस और नो बोल दो फटाफट। अरे यार ये बफरिंग कैसे होने लगा? मेरी आवाज सुनाई दे रही है? Okay okay okay. So guys DICGC की बात करें, इसका पूरा नाम है डिपॉजिट। मेरी बात सुनते चलना, यहां सबसे ज्यादा SBI और बैंक एग्जाम में क्वेश्चन आया है। डीआईसीजीसी का पूरा नाम है deposit insurance credit guarantee corporation. Deposit insurance credit guarantee corporation. Guys ये एस्टैब्लिश कब हुआ था? मेरी बातें सुनते चलना आप लोग फटाफट, ठीक है। सो गाइस आपको याद रखना ये एस्टैब्लिश हुआ था फिफ्टींथ ऑफ जुलाई 1978 में। 15 जुलाई 1978 में इसकी स्थापना हुई थी under, under DICGC act 1978। So guys आपको याद करना इसी एक्ट के तहत इसकी स्थापना कराई गई थी, किसकी? डीआईसीजीसी की, ठीक है। सो गाइस आपको याद रखना है क्या, deposit insurance credit guarantee corporation. Guys ये एस्टैब्लिश हुआ था फिफ्टींथ ऑफ जुलाई 1978 और गाइस ये किस एक्ट के अंडर में लाया गया था? तो एक्ट का नाम था DICGC act two thousand, sorry 1978। So guys अच्छा, लाइफ इज मैथमेटिक्स, ये क्वेश्चन RBI अटेंडेंट में आया था। ओके सर, ओके, ठीक है। सो गाइस आप देखो, अब आते हैं, ये बात करते हैं। अब ये तो नॉर्मल डीआईसीजीसी हो गया। अब इसका हेडक्वार्टर कहां पे? इसका हेडक्वार्टर है मुंबई। कहां पर इसका headquarter? Mumbai is the headquarter किसका? डीआईसीजीसी। और इसके चेयरमैन कौन होते हैं दोस्तों? आपको याद रखना इसके चेयरमैन कौन होते हैं। तो दोस्तों इसके चेयरमैन की बात करें तो इसके चेयरमैन होते हैं RBI के, RBI डेप्यूटी गवर्नर। RBI का जो डेप्यूटी गवर्नर होता है वो डीआईसीजीसी का चेयरमैन होता है। और प्रेजेंट टाइम इसको देख कौन रहा है? तो आपको याद रखना एमडी पात्रा। कौन देख रहा है? MD Patra, Michael Debabrata Patra. So guys याद करना एमडी पात्रा प्रेजेंट टाइम पे चेयर हैं किसके? डीआईसीजीसी। दोस्तों डीआईसीजीसी का मेन एजेंडा क्या है? ठीक है, फटाफट जवाब दो, कमेंट नहीं आ रहे यहां पे लोगों के, इतना क्लियर है नहीं? फटाफट जवाब दो। सो दोस्तों याद करना RBI के डेप्यूटी, यार दिख नहीं रहा यार यहाँ पे, एनीवे चलो जो भी है <clears throat> आपको ध्यान रखना है, ठीक है। सो दोस्तों एक चीज और याद रखना, डीआईसीजीसी याद रखना क्या करता है, तो डीआईसीजी करता क्या है, पर बैंक, मेरी बात ध्यान से सुनना, पर बैंक पर अकाउंट होल्डर, मैक्सिमम कितने से रिम्बर्स करता है? सो गाइस आपको याद रखना, पहले एक लाख हुआ करता था, अब कितना कर दिया? फाइव लाख रुपीस। यानी कि अगर आपका, अगर आपका अकाउंट SBI में है, आपका अकाउंट SBI में है, तो आपको अगर गाइस आपको बता दें एक अकाउंट है और जो भी है, तो ऐसे समझना कि अगर आप वो बैंक या फिर बैंक बैंकरप्ट हो जाती है, कुछ भी होता है, तो RBI कहता है मेरे भी, यानी आपको उस अकाउंट के यानी जितना भी आपने पैसा रखा है मैक्सिमम आपको पांच लाख रुपए तक का रिंबर्समेंट कौन प्रोवाइड करेगा, वो देगा डीआईसीजीसी। सो दोस्तों आपको यह ध्यान रखना है, ठीक है। सो गाइस एक चीज ध्यान रखना का, तो ये हम आपको बताएं फाइव लाख, तो अगर आपसे पूछा जाए कि डीआईसीजीसी कितने रुपए तक का यानी कितने रुपए, रुपए का रिकमेंड यानी, अ, रिंबर्स करती है, तो मैक्सिमम अमाउंट is five lakh. अगर किसी के अकाउंट में दस हजार है तो दोस्तों आपको याद करना उसको दस हजार, और किसी के अकाउंट में अगर पांच लाख रुपए है तो उसको पांच लाख का क्या करेगी, रिंबर्स करेगी कौन, तो दोस्तों याद करना डीआईसीजीसी। सो गाइस आपको याद रखना है इस चीज के बारे में, ठीक है। फाइव लाख मैक्सिमम गाइस याद करना। अब इसकी ये नहीं अगर किसी के अकाउंट में दस लाख होता तो उसको भी मैक्सिमम कितना, तो फाइव लाख रुपी, ठीक है गाइस। अब यहां पे क्वेश्चन ये पूछा जाता है, जो क्वेश्चन आया हुआ है एग्जाम में वो क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि सीधा सीधा फंडा ये किन किन बैंकों को कवर करता है, डीआईसीजीसी किन किन बैंकों को कवर करता है, और आपके ढेर सारे ऑप्शन दे देंगे, पांच ऑप्शन दे देगा। तो कोई दोस्तों आपको बता दें पब्लिक सेक्टर बैंक्स, ठीक है, प्राइवेट बैंक, सुनते चलना, foreign bank, public sector bank, private bank, foreign bank, small finance bank, payment bank को भी ये कवर करता है, पेमेंट बैंक भी कवर करता है भैया, आपको याद रखना है, ठीक है। फिर अगर हम बात करें RRB, regional rural bank, cooperative bank, cooperative bank, और दोस्तों फिर अगर हम बात करें तो आपको याद करना लोकल एरिया बैंक, आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है, लोकल एरिया बैंक, और तो दोस्तों ये सारे बैंकों को कवर करता है कौन, तो डीआईसीजीसी। क्वेश्चन आपसे पूछा ऐसे जाता है कि भैया ये बता दो कि इनमें से डीआईसीजीसी किसको कवर नहीं करता। गाइस डीआईसीजीसी किसको कवर नहीं करता, तो आपके ऑप्शन ढेर सारे होंगे। सो गाइस आपको याद करें ये सारे public sector bank, private bank, foreign bank, ठीक है, foreign bank, small finance bank, payment bank, RRB, cooperative bank and local area bank, इन सबको कवर करता है कौन, डीआईसीजीसी। वो भी कितने रुपए से, फाइव लाख रुपीस से। दोस्तों आपको याद रखना है, पहले ये कितना हुआ करता था, एक लाख, अब कितना हो गया, फाइव लाख। एग्जैक्टली अल्का सभी को करता है बच्चे, आपको याद रखना है, ठीक है। ये सभी को कवर करता है कौन, तो डीआईसीजीसी। डीआईसीजीसी का पूरा नाम deposit insurance credit guarantee corporation. दोस्तों आपको याद रखना है ये इसके बारे में, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट को मूव करते हैं। I hope कि आपको ये क्लियर होगा सबको, यस और नो फटाफट जवाब दो। एग्जैक्टली राजेश्वरी RRB को भी कवर करता है बच्चे, रीजनल रूरल बैंक को भी कवर करता है डीआईसीजीसी, याद रखना। यहां पे सबसे ज्यादा क्वेश्चन फंसता है और सबसे ज्यादा हम लोग यहीं पर उलझते हैं, सो आपको यह भी ध्यान रखना है।
अब आता है दोस्तों बीआरबीएनएमपीएल। अब बात करें बीआरबीएनएमपीएल की तो गाइस आपको याद रखना है भारतीय रिजर्व बैंक, इसका पूरा नाम है भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड। इसका पूरा नाम याद रखना, भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण private limited. So guys I hope कि ये पूरा इसका नाम आपको याद रखना, याद हो गया होगा क्योंकि बहुत इजी है, बीआरबीएनएमपीएल। ठीक है गाइस, भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड। सो दोस्तों आपको याद रखना है, इसकी बात करें बीआरबीएनएमपीएल की बात करें तो दोस्तों याद रखना wholly owned, wholly owned subsidiary of RBI, subsidiary of RBI. दोस्तों आपको बता दें इसके पहले एक और सब्सिडरी में नाम आता था जिसका नाम था एनएचबी, नेशनल हाउसिंग बैंक। ठीक है, नेशनल हाउसिंग बैंक भी हुआ करता था, बट नेशनल हाउसिंग बैंक को पूरी तरीके से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ऑन कर लिया, पूरा शेयर अपना लगा लिया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने। बट बीआरएम, बीआरबीएनएमपीएल की बात करें जो फुल्ली ऑन्ड है, किसकी सब्सिडरी है? RBI की, जिसकी स्थापना हुई थी दोस्तों याद करना, इसका एस्टैब्लिशमेंट कब हुआ था? उन्नीस सौ पच-, अ, उन्नीस सौ पंचानवे में, 1995 में। गाइस 1995 में इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ था, किसका? तो बीआरबीएनएमपीएल। Well done Akshita, very good बाबू, 1995 में। और दोस्तों याद करना, और ये थर्ड फरवरी, थर्ड फरवरी 1995 में इसकी स्थापना हुई। गाइस ये याद रखना, बीआरबीएनएमपीएल का हेडक्वार्टर कहां पे है? तो इसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में। कहां पे इसका हेडक्वार्टर? बेंगलुरु में इसका हेडक्वार्टर है। ठीक है, एग्जैक्टली अक्षिता, इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? बेंगलुरु। और एस्टैब्लिश हुआ था थर्ड ऑफ फरवरी, तो गाइस 1995 में। और अब बात करें इसके अंदर में कौन कौन से, यानी इसके अंदर में नोटों की प्रिंटिंग होती है। बस आपको याद रखना इसके चार बॉडी हैं, चार जगह पे है जहां पे नोटों की छपाई होती है। कौन कौन सा जगह? सो गाइस एक है नासिक, एक है देवास, एक है गाइस सालबोनी, ये जिसको सलबोनी सलबोनी भी पढ़ते हैं, और एक है आपका मैसूर। आपको याद रखना है दोस्तों। एक चीज और याद रखना, कभी-कभी क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जाता है कि नासिक और देवास क्या RBI के अंडर में आते हैं? नासिक और देवास क्या RBI के अंडर में आते हैं? तो जी नहीं, आपको जवाब देना है ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की बॉडी है। कौन कौन? नासिक और देवास वाला किसकी बॉडी है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की। और गाइस सलबोनी और मैसूर की बात करें, ये किसके द्वारा रेगुलेट होता है? तो RBI के द्वारा रेगुलेट होता है। और आपको बता दें आगे में, आज में आप जितने भी नोटों की प्रिंटिंग होती है दोस्तों, आप देखोगे वो कहां से होगा सबसे ज्यादा, तो मैसूर प्रिंटिंग प्रेस से ज्यादा देखने को मिल रहा है। ऐसा नहीं है कुछ कसम खाया है उन्होंने, लेकिन मैसूर प्रिंटिंग प्रेस से ज्यादा होता है। तो दोस्तों आपको याद रखना है बीआरबीएनएमपीएल थर्ड ऑफ फरवरी 1995 स्टैब्लिश हुआ था। इसका पूरा नाम बीआरबीएनएमपीएल का भारतीय रिजर्व बैंक, अ, रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड, फुल्ली ऑन या, Wholly owned subsidiary of RBI, headquarter is Bengaluru. And guys इसके चार बॉडी है, नासिक, देवास, सलबोनी एंड मैसूर, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और RBI, जहां पे नोटों की प्रिंटिंग की जाती है दोस्तों, आपको याद रखना है। अगर आपसे कोई कह रहे कि इनमें से कौन सी बॉडी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की है और चारों ऑप्शन दे दिया, पांचवा दे दिया only A and B, so guys याद रखना ए एंड बी को आप टिक करना है, नासिक और देवास को। देवास याद करना नासिक महाराष्ट्र में है, सुनते चलना, देवास एमपी में है, सलबोनी वेस्ट बंगाल में है और मैसूर है कर्नाटका में दोस्तों, आपको याद रखना है इसके बारे में, ठीक है। सो आई होप कितना क्लियर है सबको, यस और नो, फटाफट जवाब दो, सबको क्लियर है? एक मिनट, यहां पे यार कुछ गड़बड़ हो गया स्टूडियो में। मेरी आवाज सुनाई दे रही है? ओके, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, बस एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट। सरोज भाई ब्रेकअप वेकअप कुछ नहीं होता, ब्रेकअप वगैरह कुछ नहीं होता यार, इतना क्या सोचना भाई, ये तो लाइफ का एक हिस्सा है, आता रहता जाता रहता है। कहाँ चला गया यार, यार एक मिनट, कुछ गड़बड़ हो गया। एनीवे जो भी है, आ, आ, आगे आओ, चलो हटाओ, ठीक है, आगे आते हैं। अब लोग नेक्स्ट पॉइंट को मूव करते हैं। अब आता हमारा रैबिट एंड इफ्टास। गाइस अगर हम बात करें रैबिट और इफ्टास की तो इसके बारे में देखते चलो, अभी हम लोग वहां पे देख लेंगे, चलो हटाओ, ठीक है, वहां पे कुछ गड़बड़ हो रहा था, ठीक है। सो गाइस रैबिट की बात करें, इसका पूरा नाम क्या है? तो इसका पूरा नाम है reserve bank, reserve bank inform, reserve bank ऐसे याद कर, reserve bank information, reserve bank information technology limited.
और इफ्टास की बात करें तो इफ्टास का नाम है आई से ऐसे आई एक होगा सिंगल, ठीक है। इसका बात करें इंडियन, ऐसे याद करना, Indian financial technology and allied services. So guys याद करना ये इफ्टास का है, ठीक है। इफ्टास की बात करें तो ये याद रखना ReBIT reserve bank information technology limited दोस्तों। और इफ्टास का पूरा नाम है Indian financial technology and allied services. ReBIT की बात करें तो गाइस रेबिट RBI के IT और साइबर साइबर सिक्योरिटी के नीड के लिए स्थापना की गई थी। याद रखना ये RBI के IT and cyber guys cyber security need के लिए लाया गया था, IT and cyber security need के लिए लाया गया था रैबिट को। इसकी स्थापना 2016 में हुई थी, इसका एस्टैब्लिशमेंट 2016 में हुआ था दोस्तों, याद रखना। और इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? तो इसका हेडक्वार्टर है नवी मुंबई में। कहां पर? नवी मुंबई, याद रखना। आईटी एंड साइबर सिक्योरिटी के लिए लाया गया था। और इफ्टास की बात करें तो इसका हेडक्वार्टर भी कहां पे है? तो मुंबई में है इसका हेडक्वार्टर। और इसको लाया क्यों गया था? तो गाइस इसको लाया गया था तो RBI और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, गाइस याद रखना RBI और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की आवश्यक सेवाओं को, गाइस याद रखना RBI और फाइनेंस, ऐसे याद रखना RBI and financial institutions, institution के आवश्यक जो आ, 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 कह सकते हो नेसेसरी सर्विसेज थी उनको डिजाइन और डिजाइन और डिप्लॉय करने के आ, आ, डिप्लॉय करने के लिए लाया गया था। डिजाइन और डिप्लॉय करता था RBI एंड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का कौन? इफ्टास। और रैबिट क्या करता था? ReBIT IT and cyber security को मेंटेन करता था RBI के। सो दोस्तों आपको याद रखना है रैबिट, इसकी बात करें इफ्टास की बात करें तो इसकी स्थापना हुई थी 2015 में। कब? तो इसकी स्थापना हुई थी 2015 में। बट इसको लाने वाला कौन था? तो लाने वाला था आईडीआरबीटी। आपको याद रखना इसका नाम, यह नाम बहुत हाईलाइट होता है आईडीआरबीटी, ठीक है। आईडीआरबीटी की बात करें तो इसका पूरा नाम क्या है? तो इसका पूरा नाम है institute for development and research research in banking banking technology. So guys याद रखना institute for development research in banking technology IDBRT. दोस्तों आईडीबीआरटी क्या था? इसको लाया था किसने? तो इसको रंगराजन कमेटी के अंडर, रंगराजन कमेटी के रिकमेंडेशन पे लाया गया था और इसको RBI ने लाया था। याद रखना आईडीआरबीटी को, आईडीआरबीटी को लाया था RBI ने दोस्तों, याद रखना रंगराजन कमेटी के रिकमेंडेशन पे। और इसने लाया किसको? तो इसने लाया था इफ्टास को 2015 में। मेरी बात सुनना, RBI ने इसको लाया, आईडीआरबीटी को लाया, और आईबी, आईडीआरबीटी ने 2015 में इफ्टास को लाया। सो गाइस आपको ध्यान रखना है, तो RBI के चार सब्सिडरीज हैं, कौन कौन से? तो एक है डीआईसीजीसी और एक है दोस्तों आपका कौन, बीआरबीएनएमपीएल, रैबिट एंड इफ्टास। सो दोस्तों आपको इसका नाम या हाईलाइट रखना है। इफ्टास का पूरा नाम है Indian financial technology and allied services और रैबिट का पूरा नाम है reserve bank information technology limited, जिसका हेडक्वार्टर नवी मुंबई और इफ्टास का हेडक्वार्टर मुंबई, यानी कि दोनों का हेडक्वार्टर कहां पे है, मुंबई में है। अब दोस्तों हम आते हैं आप अपने एमसीक्यूज के ऊपर। सो गाइस उससे पहले आपको बता दें क्या, तो दोस्तों 72% ऑफ चल रहा है इस समय, आपके, आपको दिख रहा होगा। अगर आप कौन सा कोड फॉलो करते हो, वाई तीन सौ सात कोड फॉलो करते हो तो चाहे वो महापैक, live class, video courses, test series या ई बुक या बुक हो। सो गाइस आते हैं अब एमसीक्यूज के ऊपर, फटाफट एमसीक्यूज का जवाब देना शुरू करो। पहला एमसीक्यू आपके स्क्रीन पर है ये, the RBI established under which act? दोस्तों फटाफट जवाब दो, RBI स्टैब्लिश किया गया था किस एक्ट के अंडर में? RBI एक्ट ऑफ 21, 34, 1949, 1926 या नन ऑफ दीज? नहीं नहीं हिमांशु भाई, ये बैंक के लिए भी है, बशर्ते जो क्वेश्चन आता रहता है सर उसको भी हम डिस्कस करते रहते हैं, क्योंकि RBI एक ऐसा बॉडी है सर जहां पे इंटरव्यू से ज्यादा क्वेश्चन आते हैं हिमांशु भाई। ओके फटाफट जवाब दो जल्दी जल्दी। अच्छा शिवम प्रताप स्किप हो गया एडवर्टीजमेंट, अच्छे बच्चे एडवर्टीजमेंट, ओके चलो फटाफट जवाब दो। Okay very good. RBI establish हुआ था किस एक्ट के अंडर में? तो दोस्तों आपको याद करना RBI एक्ट 1934। गाइस आपको बता दें किसी बैंक को लाइसेंस मिलता है तो इस एक्ट के तहत, और कोई बैंक काम करता है, कोई बैंक कुछ भी काम करे, उन बैंकों को काम करने का अथॉरिटी किस एक्ट के अंडर में मिला है? तो गाइस आपको पता होगा banking रेगुलेशन एक्ट 1949, और लाइसेंस किस एक्ट के तहत? तो 1934 RBI एक्ट। तो दोस्तों आपको याद करना RBI स्टैब्लिश हुआ था इसमें। अच्छा RBI को कितना कैपिटल? 5 करोड़ की कैपिटल आया था 1935 में, आपको याद रखना है 1935 में 5 करोड़ की कैपिटल के साथ RBI स्टार्ट किया था अपने आप को। तो दोस्तों आपको याद रखना, very good, super. Next point guys, reserve bank was reserve bank was nationalised in which year? Reserve bank का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष में किया गया था? 34, 49, 55, 1969 या फिर नन ऑफ दीज। दोस्तों प्लीज एक बार इस सेशन को शेयर कर दो फटाफट, जल्दी जल्दी, ताबड़तोड़ तरीके से। और इतने कम लोग लाइव हैं, ऐसा क्यों? थोड़ा गड़बड़ भी हो गया यहाँ पे। एनीवे जो भी है फटाफट जवाब दो। या very good Vivek, super. Are reserve bank of was nationalised in which year? राष्ट्रीयकरण अच्छा किस दिन हुआ था?
डे कौन सा था? चलो ईयर तो करेक्ट है भैया 1949। वेरी गुड, सुपर्ब सुपर्ब, सबके जवाब आ रहे हैं। बसरते दोस्त याद करना फर्स्ट ऑफ जनवरी, 1 जनवरी 1949 में रा-, आ, RBI क्या क्या कराया गया था? राष्ट्रीयकरण कराया गया था गाइस, सुपर्ब। और 1934 में एक्ट आया था गाइस। उन्नीस, आ, याद करना 1955 में किसकी स्थापना कराई गई थी? SBI की। एक, एक जुलाई को 1955 में कौन आया था? SBI. सुपर्ब। नेक्स्ट पॉइंट को मूव करते हैं गाइस, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। What is the total number of central board of directors in RBI? Guys RBI के सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, कितने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर द्वारा RBI मैनेज किया जाता है? फटाफट जवाब दो। हमने आपको बताया था दो पार्ट होते हैं, एक होता है ऑफिशियल, ठीक है, एक होता है नॉन ऑफिशियल, जिसमें से आपको 2, 4, 10, 1 और 4 लोग होते हैं। अब फटाफट जवाब दो। 2 लोग फाइनेंस मिनिस्ट्री से, 4 लोग लोकल बोर्ड से और 10 लोग गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। फाइनेंस मिनिस्ट्री से एक होता है गवर्नर, 4 होते हैं डेप्यूटी गवर्नर। फटाफट जवाब दे दो और यहां पे सबका जवाब आ रहा है। बहुत अच्छे मेरे साथियों, very good, well done, very good, लगातार लगे रहिए, super super, very good. It's correct answer is option E 21, 21 board of director और मेंबर द्वारा मैनेज किया जाता है। वेरी गुड साथ, वेरी गुड, 21। नेक्स्ट पॉइंट गाइस, भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण private limited BRBNMPL is established by Reserve Bank of India in which year? दोस्तों ये किस ईयर में इसकी स्थापना कराई गई? 1988, 1992, 1990, 1995 या 1998? दोस्तों फटाफट जवाब दो जल्दी जल्दी, कब कराया गया था बीआरबीएनएमपीएल? दोस्तों याद रखना हमने आपको बताया था 1990, हमने जब रेगुलेटिंग बॉडी डिस्कस किया था, सो गाइस हमने आपसे डिस्कस किया था क्या, 1992, 1988 में आया था SEBI, बट इसको स्टैच्यूटरी पावर मिला कब? सो दोस्तों आपको याद करना 1992 में SEBI को, कब? 1992। 1995 में कौन आया था? SBI आया था। सो गाइस आपको याद करना 1990 में कौन आया है? सिडबी आया है, जो एमएसएमई का रेगुलेटर है। 88 में हमने बताया था SEBI आया, बट इसको स्टैच्यूटरी पावर मिला। सो गाइस फटाफट जवाब दो, ऐसे रिलेट करके जवाब देने की कोशिश क्या करो, और यहां पे सबके जवाब आ रहे हैं। वेल डन मेरे साथियों, very good. It's correct answer is 1995। 1995 में बीआरबीएनएमपीएल की स्थापना कराई गई, जिसका हेडक्वार्टर कहां पे है? बेंगलुरु। कहां पर इसका हेडक्वार्टर? बेंगलुरु। और इसकी कितने बॉडी हैं जहां पर नोटों की प्रिंटिंग होती है? 4 बॉडी हैं। कहां कहां? तो एक नासिक, देवास, सलबोनी और मैसूर, यानी कि महाराष्ट्र, एमपी, वेस्ट बंगाल और कर्नाटका। सो दोस्तों आपको याद रखना ये सारी चीजें। वेरी गुड, सुपर। सो दोस्तों आपको ईयर आए ना, तो आप कभी भी कोई ईयर आपको दिखे, इनफैक्ट आपका बर्थ ईयर ही क्यों ना हो, आप कुछ ना कुछ याद कर लो उससे, उससे क्या होगा आपको याद रहेगा, वो ध्यान रहेगा वो चीज एक्चुअली। नेक्स्ट पॉइंट, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आइए।
सॉरी 55 हो गया, सॉरी 1955 या यार एग्जैक्टली किसने जवाब दिया? Sangam, sorry sorry Sangam, it's 1955 या 1995, हमने ध्यान नहीं दिया, सॉरी। 1995 में SBI नहीं आया था भैया, ये आया था कब? 1955 में, सॉरी हम कंफ्यूज हो गए थे। एनीवे आते हैं। Reserve Bank of India was established in 1935 with a capital of how many crore? Guys कितने रुपए कैपिटल, कितने करोड़ कैपिटल लेके आया था? हाँ पूनम अपडेट हो गया, अपडेट अपडेट हो गया, ओके। गाइस इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक पे मिल जाएगा, डोंट वरी, आपके कमेंट बॉक्स में भी मिल जाएगा आपको पीडीएफ। सो दोस्तों, और डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम लिंक दिया हुआ है, वहां जाके ज्वाइन कर सकते हो आप लोग। सो गाइस फटाफट जवाब दो। Reserve Bank of India was established in 1935 with a capital of how many crore? 50 lakh, 1 crore, 2 crore, 5 crore या 10 करोड़? गाइस ये क्वेश्चन आपका कभी बदलने वाला नहीं है। Super super super, very good, सबके करेक्ट आंसर आ रहे हैं। It's correct answer is 5 crore rupees, very good guys, super. तो दोस्तों याद करना 5 करोड़ रुपए, 5 करोड़ रुपए जब RBI 1935, यानी कि याद, याद रखना 1 अप्रैल 1935 में स्टैब्लिश किया गया था, तो इनिशियल कैपिटल इसकी कितनी थी? तो गाइस याद रखना 5 करोड़ रुपए, 5 करोड़ रुपए लेके आया था कौन? सो गाइस याद रखना Reserve Bank of India. तो दोस्तों आपको याद रखना है, आप क्लास की टाइमिंग है बच्चों, याद रखना डेली डेली क्लास की टाइमिंग होगी आपकी 6 पीएम पर daily, 6 to 7 PM. So guys आपको याद रखना इसी के बीच में होगा आपकी क्लासेस, डेली की डेली होंगी, Monday to Saturday guys, Monday to Saturday. और करंट अफेयर की बात करें तो दोस्तों करंट आपकी क्लासेस चलती हैं एसएससी अड्डा पर, एसएससी अड्डा पर जो सुबह 6 बजे क्लासेस होती हैं आपकी, सुबह 6 बजे आपकी क्लासेस होती हैं मॉर्निंग 6 एएम पर। और डेली banking की क्लासेस, डेली banking awareness की क्लासेस डेली होती हैं आपकी कहां पे? तो 6 to 7 PM Monday to Saturday होता है गाइस, आपको याद रखना है, ठीक है। सो गाइस फिर से देख लो 72% ऑफ, ये आपको पता होगा। सो गाइस आज के लिए फिलहाल इतना ही, एंड आई होप कि आपको ये सेशन मजेदार लगा होगा और बहुत सारी चीजें आपको अपडेट हुए होंगे। कुछ लोगों को पता भी नहीं होगा, जो कुछ लोगों को पता भी है सो दोस्तों आपको याद रखना है, आप अपडेट कर लो जिनको नहीं पता था। और गाइस प्लीज सेशन को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना, ज्यादा से ज्यादा सेशन को लाइक करो क्योंकि वही हमने बोला जैसा कि सब कुछ होता है हम लोगों के लिए। और गाइस सेशन को शेयर करना बिल्कुल ना भूलना, सेशन को ज्यादा से ज्यादा शेयर करो ताकि लोग जुड़ सके, और लाइक करो। आपको कमेंट में पीडीएफ मिल जाएगा गाइस, नहीं मिलेगा तो हम आपको कमेंट में मेंशन कर देंगे आपको उस पीडीएफ, ठीक है। कोई नहीं प्राची, हम कमेंट में मेंशन कर देंगे। इसके बाद अभी कमेंट में आपको पीडीएफ मिल जाएगा बच्चे। जो हमने बिल्कुल जो पीडीएफ हमने ऐसे पढ़ाया है, ये सारा चीज हम लोग ने जो डिस्कस किया है लिख के, वो सब कुछ हम लोग ने डिस्कस करेंगे वहां पे, ठीक है। सो ऐसे बिल्कुल पीडीएफ, इसी का पीडीएफ कन्वर्ट कर देंगे तो आपको मिल जाएगा बाबू, डोंट वरी। सो गाइस आज के फिलहाल इतना ही, हम आपसे विदा लेते हैं।
तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, बाय, टेक केयर। आप सभी अपना ख्याल रखो, कल फिर से नए टॉपिक के साथ मिलेंगे और एमसीक्यूज में रहेगा ही। गाइस आपके एमसीक्यूज आपके रहेंगे ही रहेंगे, तो आप कंफ्यूज मत होना कि एमसीक्यू रहेगा तो ज्यादा अच्छा रहेगा, तो आपको एमसीक्यूज रहेंगे आपके, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद, बाय, टेक केयर।